Hi friends, welcome back to U D C R A football prediction. तो आज जो मैच हम कवर करने वाले हैं वो है स्पेनिश la liga का match between Getafe and Rayo Vallecano. इस मैच की बात की जाए तो GETAFE यहाँ पर होम Team होने वाली है एंड रेयो वैलेकानो विजिटर्स हैं, आज अवे Team है। और फॉर्म की बात की जाए तो रेयो वैलेकानो अपना ड्रीम सीज़न खेल रही है इस बार। ये सेवेंथ पोजीशन पे हैं और ये इनकी बेस्ट पोजीशन है आज तक लीग में। तो काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंसेस आए हैं इनके इस सीज़न और ये लोग कोशिश करेंगे टॉप फोर में एंटर करने की, बट देखते हैं सीज़न के एंड में ऐसा कर पाएंगे या नहीं। वहीं GETAFE की बात की जाए तो इनका सीज़न काफ़ी ख़राब जा रहा है। ये नाइनटीन्थ पोजीशन पे हैं और लास्ट के पांच मैचेस में चार मैचेस हारे हैं। लास्ट मैच इनका ड्रॉ हुआ था जो इन्होंने काफ़ी अच्छा खेला और वो मैच था अगेंस्ट एथलेटिको मैड्रिड, जो कि one of the biggest teams है इन स्पेनिश la liga. तो फेवरेट्स रेयो वैलेकानो ही रहने वाले हैं, बट क्योंकि मैच GETAFE के होम पर है तो ये भी पूरा फाइट करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा la liga में होम एंड अवे ज़्यादा मैटर करता है, मैंने ये नोटिस किया है। कई बार जो कम टीमें होती हैं वो अपने घर पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे के चली जाती हैं और बड़ी बड़ी टीम्स को हरा देती हैं। तो देख लेते हैं एक बार लाइनअप्स क्या रहने वाली हैं। सबसे पहले इंजरीज़ की बात कर लेते हैं। तो GETAFE की तरफ से तीन इंजरीज़ हैं, सॉरी दो दो इंजरीज़ हैं और एक सस्पेंशन है। इग्लासियास ये इनके ऑफिशियल कह सकते हैं राइट बैक हैं जो कि स्टार्ट नहीं करेंगे because of injury. एंग्लियरी की बात की जाए तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और ये भी लेफ़्ट बैक हैं, ये भी स्टार्ट नहीं करेंगे, इनकी भी इंजरी है। और डिजेने जो इनके कैप्टन हैं वो सस्पेंडेड हैं आज, तो ये तीन प्लेयर स्टार्ट नहीं करेंगे। GETAFE का पूरा स्क्वाड, सॉरी रेयो वैलेकानो का पूरा स्क्वाड अवेलेबल है, कोई भी इंजरी नहीं है उनके पास, तो उनके पास सारे ऑप्शंस खुले हैं। आ, पहले बात कर लेते हैं GETAFE की लाइनअप की। तो GETAFE के लाइनअप की बात की जाए तो इनका जो लाइनअप रहेगा वो मुझे ऐसा लगता है जो लास्ट मैच इन्होंने खेला अगेंस्ट एथलेटिको मैड्रिड वही लाइनअप रहने वाली है। कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होने वाले हैं because काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था उस लाइनअप ने। ठीक है, एक चेंज हो सकता है पोर्टू की जगह जो आपको नंबर नौ राइट बैक पे दिख रहे हैं, ये इनकी जगह डेमियन सुआरेज आ सकते हैं लाइनअप में। ठीक है, और डिजेने स्टार्ट नहीं करेंगे तो फिर उनकी जगह आज मिट्रोविच स्टार्ट कर सकते हैं।
अब GETAFE के लाइनअप से हमें चार प्लेयर्स पिक करने हैं, तो वो चार प्लेयर्स कौन से होने वाले हैं? सबसे पहले जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। तो वो कौन से कौन से प्लेयर होंगे जो इम्पोर्टेंट हैं? उनाल इम्पॉर्टेंट होंगे because first choice penalty taker हैं। लास्ट मैच में इन्होंने गोल भी मारा, भले ही वो एक पेनल्टी था बट स्टिल गोल मारा इन्होंने। एंड ये टॉप गोल स्कोरर भी हैं इस क्लब के, तो इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। Then Borja Mayoral की बात की जाए तो इन्होंने भी I think चार या पाँच गोल मार रखे हैं इस सीज़न, तो he is also a good player. एक बार देख लेते हैं इन्होंने कितने गोल मारे हैं इस सीज़न। बीस मैच खेले हैं, चार गोल मारे हैं, जी हाँ, ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो उनाल इम्पोर्टेंट हो गए, मेयोराल इम्पोर्टेंट हो गए। Then midfield में आए तो एलिना एक अटैकिंग थ्रेट है, ठीक है। इनका मैं आपको रिकॉर्ड दिखा देता हूँ। इन्होंने इस सीज़न उन्नीस मैच खेले हैं, दो गोल मारे हैं, दो असिस्ट किए हैं, ठीक है। और डिफेंसिव वर्क कुछ खास नहीं करते हैं, ठीक है। मिनट्स एवरेज सेवेंटी सेवन है पर गेम, ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। बट अगर ये गोल नहीं मारेंगे तो ये आपको ज़्यादा पॉइंट दे के नहीं जाएंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो और लास्ट के जो रिसेंट इनके मैचेस हैं मैं आपको दिखा दूं। जो लास्ट गोल एलेना ने मारा था वो मारा था अट्ठारह नवंबर को, ठीक है। तो काफ़ी टाइम हो गया है इन्हें विदाउट अ गोल, ठीक है, ड्यू है काफ़ी लंबे टाइम से। Then आते हैं अरमबारी, ठीक है। अरमबारी भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये अभी इस सीज़न सात मैच खेले हैं, गोल कोई नहीं मारा है, एक असिस्ट आया है, चांस क्रिएशन अच्छा है, एक बिग चांस भी क्रिएट किया है। एवरेज पासेस इकतीस हैं, तो अराउंड तीस पैंतीस पासेस करते हैं एवरेज पर गेम। इंटरसेप्शन टैकलिंग भी करते हैं, वहाँ से भी पॉइंट्स देके जाएंगे आपको। और काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, आप देख सकते हैं अटैक इनका कितना अच्छा है, क्रिएटिविटी तो काफ़ी अच्छी है, टेक्निकलिटी भी अच्छी है और टैक्टिकली भी काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। तो अगर आप कंपेयर करें इन्हें एलेना से, ठीक है, तो आप क्लियरली देखेंगे जो ब्लू सर्कल रेक्टेंगल या पेंटागन आप कह सकते हैं दिख रहा है आपको अंदर, ये एलेना का है, और जो बाहर ग्रीन वाला है ये अरमबारी का है। तो क्लियरली दिख रहा है कितना डिफरेंस है। और आप नंबर वाइज भी पढ़ सकते हैं। अटैक में देखिए सिक्सटी टू हैं अरमबारी एंड फिफ्टी एट हैं एलिना। टेक्निकलिटी में सिक्सटी थ्री हैं अरमबारी, फिफ्टी टू हैं एलिना। टैक्टिकली में sixty six, thirty five, defence में forty six, twenty seven, creativity में सेवेंटी सिक्स, फिफ्टी नाइन। तो क्लियरली अगर टैलेंट की बात की जाए तो अरमबारी फार बेटर हैं, ठीक है। तो अभी आपकी चॉइस होगी आपको इन दोनों में से किसे पिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिखेंगे लूकस मिला। इनकी बात की जाए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इस Team के, ठीक है। और इनका मैं आपको रिकॉर्ड दिखा देता हूँ, मोस्टली डिफेंसिव रिकॉर्ड है इनका। गोल असिस्ट तो कुछ नहीं मारा है, बट चांसेस अच्छे खासे क्रिएट करते हैं, वन पॉइंट फाइव, ठीक है। पासेस भी सैंतीस हैं पर गेम, that means game में इन्वॉल्व रहते हैं पूरे टाइम। इंटरसेप्शन टैकल भी काफ़ी अच्छा है, तो डिफेंसिवली I think पच्चीस तीस पॉइंट ही आपको आराम से देके जाएंगे हर मैच में। रेटिंग्स भी इनकी अच्छी हैं, ठीक है। और आप देख सकते हैं क्रिएटिविटी कितनी अच्छी है, अटैक, टेक्निकलिटी, टैक्टिकलिटी सब कुछ अच्छा है इनका। तो ये तो हंड्रेड परसेंट पिक हो गए हमारी Team में, ठीक है। Then defence की बात की जाए तो यहाँ से मुझे दो प्लेयर इंपॉर्टेंट लगे। एक तो डोमिनिंगस डुआर्टे, ठीक है, जो इनके सेंटर बैक हैं, ये इंपॉर्टेंट लगे मुझे। दूसरे जो यहाँ पर नहीं दिखा रखे हैं, अगर वो स्टार्ट करते हैं तो वो इंपॉर्टेंट होंगे डिफेंस से, उनका नाम है डेमियन सुआरेज, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहे, ठीक है। अगर ये स्टार्ट करते हैं तो डिफेंस में तो ये एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। एक गोल मारा है इन्होंने, दो बिग चांस क्रिएट किए हैं, चांस क्रिएशन अच्छा है इनका, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट होंगे अगर स्टार्ट करते हैं तो। जो प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हैं from Atletico Madrid, oh from sorry Getafe, वो हैं उनाल, मयोराल, अलीना, अरम्बारी, मिला, डुआर्टे, ठीक है, डुआर्टे या फिर डेमियन सुआरेज जो भी हो। तो ये छः प्लेयर मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। अब इसमें से हमें चार पिक करने हैं, तो वो चार कौन से होंगे? देखिए, मयोराल को मैं ड्रॉप करूँगा because अगर आप, क्योंकि हम उनाल और मयोराल में से किसी एक को ही पिक कर सकते हैं, तो अगर आप इन दोनों को कंपेयर करेंगे रिकॉर्ड वाइज, ठीक है, तो आप देखेंगे कि उनाल जो हैं वो बेटर हैं, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, उनाल ग्रीन वाले हैं और मयोराल ब्लू वाली लाइन है, पेंटागन, ठीक है। तो क्लियरली आप देखेंगे हर फील्ड में थोड़ा थोड़ा बेटर है ही, ठीक है। And in terms of stats आप जाएंगे तो भी उनाल का आप देख सकते हैं छः गोल हैं और तीन असिस्ट हैं, इनके शॉट्स पर गेम भी ज़्यादा हैं, ठीक है, और इनके बिग चांस क्रिएटेड भी ज़्यादा हैं, ठीक है। वहीं अगर आप मेयोराल का देखेंगे तो मेयोराल के चार गोल हैं, असिस्ट एक भी नहीं है, की पासेस उतना कुछ खास नहीं है, सिर्फ एक बिग चांस क्रिएटेड है, ठीक है, और शॉट्स पर गेम भी कम है इन कंपैरिजन टू उनाल। तो मैं सिर्फ इस कंपैरिजन में उनाल को पिक कर रहा हूँ, अदरवाइज़ ऐसा नहीं है कि मेयोराल गोल नहीं मार सकते, ये सिर्फ स्टैट्स की बात हो गई, ठीक है। On stats on paper Unal better player है, बट ऑन the field जो उस दिन अच्छा करता है वो बढ़िया प्लेयर कहलाता है, ठीक है। तो हम स्टैट्स के हिसाब से ही चल सकते हैं, इसलिए हम उनाल को पिक करेंगे अपनी Team में, ठीक है। नेक्स्ट अलेना और अरम्बारी को मैंने आपको कंपेयर करके दिखा ही दिया। अरम्बारी फार बेटर है in terms of stats and जो कैपेबिलिटीज़ हैं, जो स्किल्स हैं, ठीक है। एंड फॉर्म भी मैंने आपको दिखा दिया। एलिना का कुछ खास नहीं है, लास्ट गोल अठारह नवंबर को मारा था, ठीक है। मिलिया हंड्रेड परसेंट हमारी Team में रहेंगे, ये भी मैंने आपको बता दिया। डिफेंस में देखिए डुआर्टे आप पिक कर सकते हैं, बट मैं इनके गोलकीपर को पिक करूंगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा सेव्स करेगा और इस गोलकीपर का स्टैट्स भी काफ़ी अच्छा है, पेनल्टी सेव करने में भी माहिर है ये, तो इसको हम बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करेंगे। तो ये चार प्लेयर हमारी Team में हो गए फ्रॉम GETAFE. अब बात कर लेते हैं रेयो वैलोकानो की। रेयो वैलोकानो की बात की जाए तो इनका जो लाइनअप रहेगा वो कुछ इस तरीके से रहेगा, ठीक है। अब यहाँ से हमें सात प्लेयर पिक करने हैं, तो वो सात प्लेयर कौन से होंगे, पहले इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मार्क कर लेते हैं। सर्जियो कैमेलो कह सकते हैं आपके डेजिग्नेटेड स्ट्राइकर, जिनका काम गोल मारने का है, अगर गोल नहीं मारेंगे तो कुछ भी पॉइंट नहीं देंगे, ठीक है। इस सीज़न इनका परफॉर्मेंस अच्छा है और इन्होंने बीस मैचेस खेले हैं, पाँच गोल मारे हैं, तीन असिस्ट किए हैं, दो बिग चांसेस क्रिएट किए हैं, ठीक है। शॉट्स भी अच्छे खासे लेते हैं, तो इंपॉर्टेंट है। लास्ट के पाँच मैचेस में दो गोल मार चुके हैं, आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट है, तो ये इम्पॉर्टेंट हो जाएंगे। Then easy पैलाजॉन आप कह सकते हैं काफ़ी काफ़ी क्या सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं इस Team के, ठीक है। उन्नीस मैचेस खेले हैं, पाँच गोल मारे हैं, चार असिस्ट हैं, पाँच बिग चांसेस क्रिएटेड हैं, की पास भी अच्छे खासे हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, शॉट्स टू पॉइंट फोर हैं, अच्छे खासे शॉट्स लेते हैं, तो एक ऑल राउंड प्लेयर है। कैप्टनसी के लिए ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, ठीक है। Team से ड्रॉप करने का तो कोई मतलब बनता ही नहीं है। ये दो इंपॉर्टेंट हो गए। Then आपको देखेंगे अल्वारो गार्सिया, इनकी बात की जाए तो लास्ट मैच में एज अ सब्सटीट्यूट आके इन्होंने गोल मारा। इस सीज़न चार गोल मार चुके हैं, दो असिस्ट कर चुके हैं, दो बिग चांसेस क्रिएट हैं, चांसेस अच्छे खासे क्रिएट करते हैं और डिफेंसिव वर्क भी काफ़ी अच्छा करते हैं। शॉट्स भी ठीक ठाक हैं, अगर in terms of on target देखा जाए तो रेशियो काफ़ी अच्छा है इनका, ठीक है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट प्लेयर हो जाएंगे। Then Oscar ट्रेहो, इनकी बात की जाए तो ये सेंट्रल मिडफील्ड में काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं, टेक्निकली, अटैकिंगली, क्रिएटिवली तीनों बहुत अच्छा है इनका। इस सीज़न अठारह मैचेस खेले हैं, दो गोल हैं, तीन असिस्ट हैं, चार बिग चांस क्रिएटेड हैं, ठीक है। की पास भी अच्छे खासे हैं और डिफेंसिव वर्क भी थोड़ा बहुत कर देते हैं, ठीक है। शॉट्स उतने गोल पे नहीं लेते हैं, but still he is a surprise goal scorer, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट है।
अब उनाई लोपेज स्टार्ट करेंगे, ठीक है, या फिर एंड्रियास मार्टिन स्टार्ट करेंगे, ठीक है, या फिर वैलेंटिन स्टार्ट करेंगे, ये डाउट है। उनाई लोपेज की बात की जाए तो इन्हें ज़्यादा स्टार्ट्स नहीं मिले हैं और रिसेंट मैचेस आप इनके देखेंगे तो लास्ट इनका कोई असिस्ट जो आया था वो उनतीस नवंबर को आया था। प्लेयर बहुत अच्छे हैं, अगर आप देखेंगे तो क्रिएटिविटी आप काफ़ी अच्छी है इनकी, और जितने भी मैचेस में एज अ सब्सटीट्यूट आए हैं इन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा दिया है। एक गोल दो असिस्ट कर चुके हैं, लेकिन उन्नीस मैच में से सिर्फ नौ ही मैच स्टार्ट किए हैं, ठीक है। तो इनका श्योर भी नहीं है अभी कि स्टार्ट करेंगे या नहीं, लाइनअप्स आने के बाद ही पता लगेगा। इनकी जगह वैलेंटिन भी स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अभी के लिए मैं इनको नहीं कंसिडर कर रहा हूँ। Then defence की बात की जाए तो ये तीन तो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है, इनको हम ड्रॉप नहीं कर सकते। Fran Garcia tackle interception, passes, chance creation सब में अच्छे हैं। Cantona tackle interception, passes, header से गोल आने का चांस, सब कुछ है इनके पास। एंड फ्लोरियन लियून की बात की जाए तो ये कुछ चंद सेंटर बैक्स में से ऐसे हैं जो फ्री किक्स लेते हैं, जिनके आप शॉट ऑन टारगेट देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, तो हमेशा एक गोल थ्रेट है। I think चार गोल मार चुके हैं ये अभी तक इस सीज़न, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर, इन्हें ड्रॉप नहीं करेंगे। फोर्थ पिक है इवान बेलू। इवान बेलू का बेसिकली क्या है कि ये भी इंपॉर्टेंट है, बट ये अटैकिंगली ज़्यादा रहते हैं, इनका टैकल इंटरसेप्शन का कुछ भी पॉइंट्स नहीं आता है। तो अगर इनका असिस्ट या गोल नहीं आए या फिर टैकल इंटरसेप्शन नहीं आए तो ये कुछ भी पॉइंट नहीं देखे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए उस केस में आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, बट अगर क्लीन शीट होती है तो ये अच्छे खासे पॉइंट आपको देखे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब अपनी फाइनल Team बना लेते हैं, ठीक है। तो लाइनअप्स खोलते हैं। सबसे पहले है गोलकीपर सोरिया पिक करेंगे हम, ठीक है। स्ट्राइकर में पैलाजॉन, यूनाल एंड कमेलो, ठीक है। Then midfield में बात करें तो मिलिया, गार्सिया, अरम्बारी, ठीक है, ट्रेहो। डिफेंस में लियून, कैटीना एंड फ्रान गार्सिया, ठीक है। अभी हमारी जो Team है वो कुछ इस तरीके से दिख रही है। अब एक चेंज इसमें क्या हो सकता है, अगर आपको लगता है कि क्लीन शीट होगी, ठीक है, क्योंकि अगर देखिए क्लीन शीट होगी या फिर आपको लगता है अगर आपको लगता है कि कमेलो गोल नहीं मारेंगे, ठीक है, तो आप कमेलो को ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। इनको हटा के आप बेल्यू को पिक करके क्लीन शीट के लिए जा सकते हैं, ठीक है। या फिर आप ट्रेहो को ड्रॉप कर सकते हैं अगर आपको लगता है कुछ नहीं करेंगे, और इनको ड्रॉप करके आप बेल्यू को पिक कर सकते हैं डिफेंस में और आप क्लीन शीट के लिए जा सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए जो हमारी Team है वो कुछ ये है, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो पेलाजॉन एक बढ़िया ऑप्शन है कैप्टनसी के लिए, ठीक है। बट मुझे ऐसा लगता है ये आजकल क्रिएशन में ज़्यादा रहते हैं, ठीक है, और असिस्ट में इनका ज़्यादा ध्यान रहता है बजाय कि खुद गोल मारने में। कमेलो डेजिग्नेटेड गोल स्ट्राइकर हैं, तो अगर पेलाजॉन गोल बनाएंगे तो कमेलो के लिए बनाएंगे, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तीसरा ऑप्शन है अल्वारो गार्सिया, ठीक है। इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा है, लास्ट मैच में इन्होंने सब्सटीट्यूट आके गोल भी मारा, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है इनका, और ये भी एक गोल थ्रेट है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं अपना जो कैप्टन बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ अल्वारो गार्सिया को, ठीक है, एंड वाइस कैप्टन बना रहा हूँ पेलाजॉन को। आप चाहें तो कमेलो को भी बना सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपको लगता है कि उनाल गोल मारेंगे आज क्योंकि होम Team है GETAFE, तो आप इनको भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ठीक है। तो मेरा वाइस कैप्टन अभी के लिए पेलाजॉन है और मेरी Team कुछ इस तरीके से है। इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। तो ये है हमारी Team अभी के लिए। बाकी लाइनअप्स आने के बाद देखते हैं क्या चेंजेस होते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम भी अपनी Team में चेंजेस करेंगे। उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे दे दी जाएगी। और अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ फ़ौरन जुड़ जाएं, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।